आलो फेंस मेरे चानल में आप लोग का स्वागत है आप लोग सुकेशे हो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वच्छा होंगे, खुश होंगे, खुश आलप होंगे आज यहां पर देखिए मैं बना रही हूं चाना अलुकी सब्जी आज हम बनाएगा पूरी तो यहां पर अगर चाय बना लेगा है वो पुजा के लिए जिए पुजा के घर में था तो हम पटा बड़ ब्रेक्पास्ट बना लेते हैं अगर ब्रेक्पास्ट बनाने के बाद मैं आगे आपके साथ थोड़ी सी बात कर लीती हूं किम्पी आज मैं आपके साथ एक चिकेन की सुन्दत सा रेसिपी सेयर करने बाली हूं आप लोग बिल्द कुल फूल वाज किजिए किम्पी बिल्द कुल टेस्टी रेसिपी जो लोग का मैल का मसला पसंद करते हैं उनलोगों सभी को पसंद आएगा तो वीडियो को फूल आज किजिए मेरे रेसिपी आप लोग को पसंद आए तो प्लीज एक लाइक सेयर सस्क्राइब कर दीजिए और रेसिपी को ज्यादा से ज्यादा सेयर किजिए आप लोगों को चारूर पसमना आएगा तो चलिए वीडियो को फटापट स्टार्ट कर लेते हैं अब हम चिकेन को करेंगे मैटनेट एक तेजबता दो डाल चीन एक चामच जीरा हरी मिलाची काली मीट लॉंग सारी चीज़ को चिकेन में डाल देंगे यहां पर आधा केज़ी चिकेन को मैं साप कर चुकी हूँ अब इसमें हम डाल देंगे डो चामच मस्टार ओयल बिल्कुल टेस्टी रेसिपी आज बनना है वीडियो को फूल आज किजिए और मुझे सपोट किजिए तो अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया, कटी हुई टमाटर, लेशून, हरी मीट और जिसावा अत्रग सारी चीज़ को अम अब चिकेन में डाल देंगे बिल्कुल कम समय में, कम ओयल में, कम मस्टा में आज बना रहा है चिकेन की रेसिपी तो बिल्कुल नियू रेसिपी आप लोग जरूल, उसको पसंद आएगा अब हम उसमें डाल देंगे, सारा सुखा मसला जैसे हल्दी पाउडर, लाल मेट पाउडर, जिरा पाउडर, घन्या पाउडर, तोड़ा सा कास्मे, लाल मेट पाउडर भी डाल दीजिए बिल्कुल तिखा वाली चीतिखी वाली चीकेन आज बनाई चीलिजे, थोड़ी चीतिखा पन इसमें अच्छी लगती है आपको चितनी तिखा चाहिए, आप लोग इसी अनुसार सारी तिखा चीज को डाल दीजिए, कि मिस सारी चीज हम तिखा ही डाले है यहाँ पर एक चामर चाहिए, पेस्ट, कटी हुई, तीन प्याज और दो स्प्रिंग ओनियन, आपको पसंद है तो स्प्रिंग ओनियन डाले, आपके पास है तो नहीं तो स्किप कर लिजिए अब यहाँ पर दो चामर चीकेन मसला बास, उसको डाल कर अच्छी तरह महतों में मिस कर लेंगे मिस करने के बाद हमारी जितने सार चीकेन की पीस को उपर ले आईए और उसको जो प्याज बगेरा सबको नीचे रख लिजिए इसी तरह करने के बाद आप उसको धकन लगाकर एक घंटे के लिए छोड़ देती हैं ज़्योदा टाइम नहीं हो तो अधा घंटा के लिए उसको धकन लगाकर छोड़ देजे अब ग्याद को बिल्कुल धिमा कर लिजे अब कुछ नहीं करना है बिल्कुल धिमा आज पर कड़ाई को रख लिजे अब यहाँ पर कड़ाई को हम रख लिख चुके हैं तो हर 5 मिनिट में हम धकन को निकालते रहें और चिकेन को मीज करते रहेंगे बाद इतनी ही हमारी काम यहां पर देखिए चिकेन की कलर भी धिरे धिरे चेंज हो रहा है कितनी सुन्दर दिख रहा है आप लोग ज़रु ठैक पाट ट्राइ किजिए और यहां पर फिर से ढकन लगार उतको 5 मिनिट पकने के लिए हम छोड़ देते हैं यहां पर चिकेन चे हमारे धीरे धीरे पाने भी रिलिज होना शुरू हो चुका है आप लोग 5 मिनिटे उतको एक बार जरूर मिस कीजिए नहीं तो हमारे जो चिकेन होती है न नीचे जलना का चल जल जाएगा तो यहां पर देखिए फिर से में निकाल प्लेट निकाल कर उतको चेक कर रहती देखिए आप लोगों दिखाए दोगा कितना सारा पाने नेलिज हो चुका है इसी तरह के पाने सुकने तक हम चिकेन को पकाना पड़ेगा उस पकाना के बाद हमारी चिकेन अच्छी तरह बोईल हो जाए और ओयल दिलिज हो जाए तो हमारी चिकेन बन का रेडिय हो जाएगा यहाँ पर आपको चाहें तो थोड़ी सी हरा धनिया भी बाद में डाल दीजिए लेकिन मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं डाली थी बिल्कुल सुखा बनाई थी आप लोग चाहें तो थोड़ा सा गरम बनी में डाल दीजिए जूस बगरा के लिए लेकिन मैं बिल्कुल सुकावी बनाए थी ओयल हमारी विली जो चुका है हमारी चिकेन बनकर रेडियो हो चुका है आप लोग एक बार जरूर ट्राय किजिए और मुझे कमेट बक्त निजा कर कमेट किजिए आप लोग वे रेसिपी जरूर पसंद तो आप लोग जरूर एक बार ट्राय किजिए जो चिकेन की रेसिपी मैंने आपके साथ सेयर के आप लोग जरूर पसंद आएगा मेरी ब्लॉक आप लोग को पसंद आया तो प्लीज एक लाइक सेयर सस्क्राइब कर देजिए तो आज के वीडियो का में एहीं पर एंड करते है मिलते हैं आप लेक वीडियो में बाइग